Welcome to study to fly. आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम speed, distance और टाइम का पार्ट 3 कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले पार्ट में हम Police और थेफ्ट का प्रॉब्लम डिस्कस किए हैं, जो भी क्वेश्चंस काफ़ी बार जो रिपीट किए हैं एसएससी में वो सब डिस्कस किए हैं। ये इससे पहले पार्ट में डिस्कस किए थे, ये इसका नेक्स्ट पार्ट है। इस वीडियो के क्वेश्चन नंबर 1 और ये सीरीज का क्वेश्चन नंबर 23। अगर आप इससे पहले वाला कुछ वीडियोस नहीं देखे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप उससे पहले देख लीजिए ताकि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। वीडियोस का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से डायरेक्ट खोल सकते हैं। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। A thief steals a car at 1:30 PM and drives it off at 40 km per hour. The thief discovered at 2 PM and the owner set off in another car at 50 km per hour. He will overtake the thief at। ठीक है, ये जो भी क्वेश्चन है सब एसएससी में पूछे गए हैं। ये क्वेश्चन को हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक आप चाहे तो रेशियो मेथड से कर सकते हैं और दूसरे इसको ऑप्शन से ही पुट करके देख सकते हैं। ठीक है, हम आपको दोनों मेथड बता देंगे, आपको जैसा अच्छा लगे आप वैसे कर लीजिए। ठीक है, चलिए पहले हम रेशियो मेथड डिस्कस करते हैं। ओके, रेशियो मेथड, चलिए ठीक है, ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक चोर है, एक Thief है जो कि कार चोरी करने गया। ठीक है, कितने बजे? 1:30 बजे कार चोरी किया और वो 40 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से वो भाग रहा है। ठीक है, 1:30 बजे कार चोरी करके 40 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से वो भागा। ठीक है, अब देखिए, अब वो Thief देखा कि कार का ओनर 2 बजे दूसरे कार से उसका पीछा कर रहा है। वो कार का चाल कितना है? 50 kilometre per hour. Okay, he will overtake, तो वो ओनर कितने बजे ओवरटेक करेगा उस Thief को। चलिए थोड़ा डायग्राम बना लेते हैं ताकि समझने में आसानी हो। देखिए, ये समझिए Thief है, ठीक है, ये Thief है, ये कार लेके जा रहा है यहाँ। ठीक है, कितने बजे निकला? 1:30 बजे। ओके, उसका ये टाइम हुआ, ठीक है, उसका स्पीड क्या हुआ? 40 किलोमीटर पर आवर का। ओके, Thief का। अब देखिए नेक्स्ट केस, ओनर, ओनर का टाइम कितना हुआ? 2 बजे। ठीक है, ओनर का स्पीड क्या हुआ? 50 किलोमीटर पर आवर। ओके, देखिए Thief यहां से निकला Thief यहाँ से निकला गया, समझिए इस पॉइंट पे आके Thief ओनर जो है Thief को पकड़ लिया। तो Distance कितना ट्रैवल किया Thief और ओनर। देखिए Thief तो यहाँ से निकला इस पॉइंट से, इस पॉइंट पे आके पकड़ा गया, ठीक है। उसके ठीक आधे घंटे बाद, ये 1:30 बजे और ये 2 बजे, इसके ठीक आधे घंटे बाद ओनर भी इसी पॉइंट से गया और इस पॉइंट में Thief को पकड़ा, राइट। तो Distance तो दोनों का सेम ही हुआ, Distance ट्रैवल बाय सेम, ठीक है। अब देखिए, अब इसको रेशियो मेथड से कैसे करेंगे। जब Distance सेम होगा तो स्पीड का रेशियो और टाइम का रेशियो इन्वर्सली होता है, ठीक है। तो हम लोग देखिए स्पीड का रेशियो ले लेंगे, Thief का स्पीड बराबर Thief का और ओनर का, ठीक, ओके। Thief का क्या है, स्पीड 40 किलोमीटर है और ओनर का स्पीड क्या है, 50 है, ओके। ये स्पीड का रेशियो, तो टाइम का रेशियो क्या होगा दोनों का, इन्वर्स होगा उसका, ठीक है। स्पीड बराबर Distance बाय टाइम होता है, ठीक है। Distance सेम रहेगा तो इन्वर्स का रिलेशन रहेगा। तो ये कितना होगा, 5/4 होगा, ओके। अब देखिए Thief और ओनर का इस टाइम का रेशियो है 5:4, ठीक है। दोनों का डिफरेंस क्या होगा, 1 यूनिट, राइट। तो ये 1 यूनिट बराबर कितना दिया हुआ है, देखिए Thief जो है 1:30 बजे गया था और ये 2 बजे गया ओनर, ठीक है, ठीक है। दोनों का बीच का डिफरेंस क्या है, टाइम डिफरेंस क्या है, किस गैप में गया वो, आधा घंटा का, ठीक है। 2 बजे से 1:30 बजे माइनस करिएगा तो आधा घंटा आएगा, ओके फ्रेंड। तो 1 यूनिट बराबर होगा आधा घंटा, half hour, 1 unit is equivalent to half an hour, ठीक है। तो हम लोग को मांग क्या रहा है, he will overtake the thief at, तो Thief को वो कितने बजे ओवरटेक करेगा ओनर, ठीक है। तो 1 यूनिट बराबर आधा घंटा, तो 4 यूनिट बराबर, ओनर का 4 यूनिट है, 4 यूनिट बराबर कितना होगा, 4/2 और बराबर 2 our, okay, 2 घंटे होगा। मतलब ये 4 यूनिट बराबर हुआ 2 घंटा, it means वो 2 घंटे में ओवरटेक कर लेगा ओनर Thief को, ठीक है। ओनर निकलता कितने बजे है, 2 बजे, तो 2 PM plus 2 hour 4 PM, ठीक है। वो 2 बजे निकलता है, 2 घंटा और चलता है 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से और उसको ओवरटेक कर लेता है Thief को, ठीक है, यहाँ, ठीक है। वो 2 बजे चलता है, ठीक है, वो स्टार्ट किया है 2 बजे, ये देखिए वो 2 बजे स्टार्ट किया है, 2 घंटे बाद वो ओवरटेक करता है, टोटल टाइम 2 बजे प्लस 2 घंटा 4 बजे, ओके। तो मेरा आंसर क्या होगा, 4 PM। आप ये आंसर ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, ये हम रेशियो मेथड से बताए हैं। नेक्स्ट इसको हम ऑप्शन से भी आप कर सकते हैं, कैसे, देखिए ऑप्शन मेथड से बता देते हैं कैसे करिएगा।
ओके फ्रेंड, देखिए जैसे कि हम अभी बताएं इसमें Distance सेम होगा, Distance जब सेम होगा तो हम लोग बोल सकते हैं Thief का speed into time taken by thief बराबर ओनर का speed into time taken by owner. Okay, तो ये Distance बराबर ये Distance, Distance तो सेम होगा कि एक ही पॉइंट से गया, अभी तो हम बोले आपको एक ही पॉइंट से गया और एक ही पॉइंट जाकर मिला, दोनों स्टार्ट एक पॉइंट से किया, दोनों मिला भी एक पॉइंट पे, उसको मिला भी इन the sense के वो ओवरटेक भी एक पॉइंट पे ही किया। ठीक है, तो Distance सेम हुआ। तो ये देखिए Thief का लिख लेते हैं, ये Thief का हो गया और ये ओनर का हो गया। चलिए अब देखिए Thief का स्पीड कितना दिया हुआ है, 40 इंटू टाइम नहीं पता, हम लोग डैश दे दिए। ओनर का स्पीड कितना दिया हुआ है, 50, टाइम नहीं पता, हम लोग डैश दे दिए। ओके फ्रेंड, अब क्या करते हैं, अब देखिए ऑप्शन से पुट करते हैं, टाइम को ऑप्शन से पुट करते हैं, ये Thief का ओनर का टाइम को ऑप्शन से पुट करते हैं, जहां पे ये बराबर ये हो जाएगा, it means इसका वैल्यू बराबर इसका वैल्यू, वो ऑप्शन में सेटिस्फाई कर जाएगा और आंसर हम टिक कर देंगे। ठीक है, चलिए हम ये तो देख लीजिए आंसर मेरा 4 है, तो हम question number 2, I mean option number 2 को पहले नहीं देखते हैं, हम ऑप्शन नंबर हाँ चलिए 4 को लेते हैं। ठीक है, चलिए पुट ऑप्शन 4 क्या है, 6 PM। देखिए तो क्या कहते हैं, 40 इंटू 6 PM, 6 PM है यहाँ पे। देखिए अब देखिए टाइम कितना लिया, Thief कितना लिया, Thief 1:30 बजे स्टार्ट किया था और ये 6 PM, ठीक है, 1:30 बजे से 6 PM कितना हो गया है, तो 6 बजे से माइनस ये 1:30 बजे दिन से लेके 6 बजे शाम जो है माइनस कर दिए, कितना होगा, आधा घंटा यहाँ पे हुआ, 30 मिनट यहाँ पे हुआ, 2 बजे 2, फिर 1 घंटा 3 का 4 5 6, टोटल कितना हुआ, 2 हो गया, ये 2 3 4 5 6, राइट, 4.5 घंटा, 4.5 घंटा, 4.5 घंटा 4 कंप्लीट 1/2 9/2, ठीक है, ये 9/2 होगा बराबर। अब देखिए ओनर का स्पीड 50 है, 50 इंटू ओनर टाइम कितना लेता है, ओनर 2 बजे स्टार्ट करता है और ये हम लोग ऑप्शन में 6 PM लिए, तो 2 बजे से अगर वो 2 बजे स्टार्ट करता है, 6 बजे जाके ओवरटेक करता है, तो 2 से 6 माइनस करिएगा, it means मतलब कितना वक्त लिया वो, अगर 2 बजे दोपहर से स्टार्ट किया वो और 6 बजे शाम में जाके मिला, then वो 4 घंटा, ठीक है, 4 घंटा वो चला। ठीक है, अब दोनों को कैलकुलेट करिए, 20 होगा, 9 दूनी 18, 180 बराबर 20, ठीक है, 20, 200। देखिए ये 180 बराबर 200, ये सेटिस्फाई कर रहा है नहीं कर रहा है, it means ये ऑप्शन गलत है। ठीक है, चलिए अब हम लोग सही ऑप्शन जो हम लोग निकाले हैं वो हम पुट कर देखते हैं। पुट x बराबर 4 PM। Okay friend, ठीक, x बराबर 4 PM देते हैं। देखिए अच्छा ये स्पीड देखिए 40 है Thief का, इंटू टाइम कितना लिया 4 बजे। Thief निकलता कितने बजे है, 1:30 बजे। ठीक है, Thief 1:30 बजे निकलता है, 4 बजे वो ओवरटेक करता है। कितना घंटा वो चला, 1.5 से आधा घंटा, 2 3 4 2.5 घंटा, it means 2.5। ठीक है, बराबर इसी ये ओनर का स्पीड 50 है हुआ, इंटू टाइम कितना ले रहा है। देखिए ओनर 2 बजे स्टार्ट किया था और ओवरटेक किया कितने बजे, 4 बजे। 2 बजे स्टार्ट किया था, ओवरटेक किया 4 बजे, कितना 2 घंटा लिया। ठीक है, आप 2 को इंटू कर दिए यहाँ से। देखिए अब 40 इंटू 2.5 कितना होगा, 100 होगा, बराबर 100। ठीक है, देखिए ये 100 बराबर 100 हो गया नहीं हुआ। देखिए ये सेटिस्फाई कर गया, it means मेरा ऑप्शन क्या हुआ, ऑप्शन 4 PM सही है। ठीक है, हम आपको दोनों मेथड बता दिए हैं, ये मेथड भी ऑप्शन मेथड से, ऑप्शन से कैसे आप हिट एंड ट्रायल में कर सकते हैं, और रेशियो मेथड भी। ठीक है, आपको जैसा जिसमें अच्छा लगता है आप उससे कर सकते हैं। ठीक है, हम आपको अभी समझाए हैं इसलिए थोड़ा हो सकता है थोड़ा वक्त ज़्यादा लगा है। जब आप प्रैक्टिस करिएगा और जब एग्जाम में करिएगा हर एक स्टेप लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट वहीं पे जल्दी जल्दी अपने से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए ये भी क्वेश्चन एसएससी में पूछे गए हैं, वहीं से लिए हैं। ठीक है, A train covers a distance between station A and station B in 45 minutes. Okay friend, if the speed of the train is reduced by 5 km, then the same distance is covered in 48 minutes. The distance between station A and B is. Okay, चलिए पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं हिंदी में। The distance covers, sorry, a train covers a distance between station A and station B in 45 minutes. ठीक है, देखिए एक ट्रेन है, Distance कवर करते हैं स्टेशन ए और स्टेशन बी में 45 मिनट में। अगर उसका स्पीड जो है, ट्रेन का स्पीड अगर रिड्यूस हो गया है 5 किलोमीटर पर आवर से, तो वो सेम Distance को ट्रैवल करने में 48 मिनट लग लेते हैं। It means पहले वो 45 मिनट ले रहे थे और वो एक 5 घंटे से इस 5 किलोमीटर पर आवर से उसका ट्रेन का स्पीड घट गया है, इसलिए वो वक्त को ज़्यादा लेगा। तो कितना ले रहा है, 48 मिनट। It means 3 minute extra ले रहा है, right. The distance between station A and B, तो ठीक है, स्टेशन ए और स्टेशन बी के बीच का दूरी पूछ रहा है। चलिए करते हैं।
ऑप्शन फिगर बना लेते हैं। देखिए स्टेशन ए स्टेशन बी, ये ट्रेन है, Distance तो सेम रहेगा, ठीक है, चाहे ट्रेन स्पीड कम करी जाए ज़्यादा करी जाए, उसको ये स्टेशन से इस स्टेशन जाना है, ये Distance जो है वो कांस्टेंट रहेगा। चलिए ठीक है, तो स्पीड और टाइम, ओके फ्रेंड, देखिए टाइम पहले ट्रेन का लग रहा है 45 मिनट, दूसरे ट्रेन का लग रहा है कितना 48 मिनट, राइट। ठीक है, देखिए जब Distance सेम रहेगा, अभी हम बताए थे आपको यहाँ पे, देखिए जब Distance जब सेम रहेगा तो स्पीड और टाइम का रिलेशन कैसा रहेगा, इन्वर्सली। सेम लॉजिक यहाँ भी अप्लाई करना होगा, जब Distance सेम है तो स्पीड और टाइम का रिलेशन रहेगा इन्वर्सली। ठीक है, जब टाइम 45/48 है तो स्पीड होगा 48/45। ठीक है, अब देखिए स्पीड रिड्यूस हो गया 5 किलोमीटर पर आवर, ये मतलब ये दोनों रेशियो का डिफरेंस कितना होगा 5। ठीक है, है कितना 3 यूनिट, ठीक है, 48 है और ये 45 है 3 यूनिट, तो बोल सकते हैं 3 यूनिट बराबर 5 किलोमीटर पर आवर, तो 1 यूनिट बराबर 5 by 5 kilometre per hour by 3। ठीक है, इसको यहाँ ठीक है, देखिए 1 यूनिट बराबर 5/3 किलोमीटर पर आवर, हम लोगों को चाहिए 48 यूनिट का। ठीक है, अब देखिए हमको Distance निकालना है, अगर मेरा स्पीड हमको पता चल जाएगा, टाइम पता है, तो स्पीड इंटू टाइम कर देंगे, Distance निकल जाएगा। चाहे इसमें, चाहे इस इक्वेशन से Distance निकाल लीजिए या इस इक्वेशन से Distance निकाल लीजिए, आपकी मर्जी। ठीक है, दोनों से Distance सेम ही आएगा, ये Distance दोनों केस में सेम है। ठीक है, हम सेकंड केस लेते हैं। ठीक है, देखिए 1 यूनिट बराबर 5/3 किलोमीटर पर आवर, तो 45 यूनिट बराबर क्या होगा, 5/3 इंटू 45, तो 3 से काटिए, 3 1 3 3 5 15 75। ओके, ये कितना हो गया 75 किलोमीटर पर आवर। ओके, देखिए ये 75 किलोमीटर पर आवर स्पीड है और टाइम है 48 मिनट, तो ये स्पीड को ये टाइम से गुना कर देंगे तो Distance निकल जाएगा। तो Distance बराबर 75 इंटू टाइम कितना है 48। तो देखिए 48 जो है ये मेरा मिनट में दिया हुआ है, हमको इसको करना है घंटे में करना बनाना है, किलोमीटर पर आवर है, ऑप्शन में भी किलोमीटर है। ठीक है, डिवाइड बाय 60 करेंगे। चलिए अब काटते हैं, इसको काटते हैं, 6 से काटते हैं, 6 1 6 0 6 48। ओके, 5 से 5 2 ज़ा 5 1 ज़ा 5 5 ज़ा, ठीक है, 2 से 4 से 2 4 ज़ा 8, ठीक है। देखिए 15 into 4 60, 60 kilometre answer है मेरा। ओके फ्रेंड, आप देख लिए हैं Distance निकल गया 60 किलोमीटर, तो आंसर क्या होगा, ए 60 किलोमीटर, ठीक है। हम Distance, हम Speed जो है इसमें पुट किए हैं, सेकंड इक्वेशन में पुट किए हैं, आपका मर्जी, आप फर्स्ट में ही पुट करिएगा, सेम होगा, क्योंकि यहाँ Distance दोनों स्टेशन के बीच में, ये दोनों स्टेशन के बीच में Distance सेम है, आंसर में कोई फर्क नहीं आएगा, आंसर दोनों सेम आएगा, ठीक है। इसका बेस्ट अप्रोच यही है, रेशियो मेथड। अगर आप एक्स लिए करिएगा या कुछ और मेथड से करिएगा तो शायद कैलकुलेशन टफ हो जाएगा या कॉम्प्लेक्स में हो जाएगा, तो आपका आंसर गलत आने के चांसेस है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स दूसरे क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, ये वीडियो सीरीज का, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये SSC CGL का मेंस में पूछा गया है। देखिए, point A and B are 70 kilometre apart on a highway. A car starts from A and another from B at the same time. If they travel in the same direction, they meet in 7 hours. Okay. If they travel towards each other, they meet in 1 hour. Find the speed of the two cars. Okay friends, देखिए क्या कहना चाह रहा है। दो पॉइंट है A और B, चलिए बना लेते हैं। एक पॉइंट A है, एक पॉइंट B है, ठीक है। दो केस है, चलिए लिख लेते हैं, ठीक, लिख के करते हैं समझ में आए, ठीक है। पॉइंट A and B दो पॉइंट है, 70 किलोमीटर अपार्ट है, 70 किलोमीटर अपार्ट है। Distance इस बीच, ये दोनों पॉइंट के बीच का दूरी है 70 kilometre on the highway. A car starts from A and another car at the same time, ठीक है, if they travel in same direction, ये देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सेम डायरेक्शन। तो एक कार जो है, एक कार C1 है, कार 1 जो है स्टार्ट कर रहा है, ठीक है, यहाँ से, और दूसरा कार यहाँ से स्टार्ट कर रहा है C2, ठीक है। If they travel in the same direction, same direction it means ये ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, ठीक है, दोनों का डायरेक्शन सेम है, ठीक है। Speed क्या है इसका, ठीक है, they meet in 7 hours. Okay, speed नहीं दिया हुआ है, Speed तो निकालना है। They meet in 7, अगर ये कार 1 कार 2 अगर सेम डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो ये 7 घंटे में एक दूसरे से मिलेगा। ओके फ्रेंड, चलिए केस 2 देखते हैं। केस 2 में क्या बोल रहा है, कार 1 है जो कि ऐसे जा रहा है, ठीक है। If they travel towards each other, ये इंपॉर्टेंट, देखिए each other, it means car 1 है ऐसे मूव कर रहा है और कार 2 जो है वो इसके तरफ मूव कर रहा है, it means towards each other, ठीक है। तो कितना टाइम में वो मिलेगा, कितना टाइम में वो मिलेगा, 1 घंटे में। ओके, टुवर्ड्स ईच अदर जब चल रहा है तो 1 घंटे में, जब इन the same direction जा रहा है तो 7 घंटे में। चलिए हमको चाहिए स्पीड। अब देखिए, अच्छा ये देखिए, इससे पहले वाले वीडियो ट्यूटोरियल में हम आपको जब वो पार्ट 1 जब था, इस ट्यूटोरियल का पार्ट 1 था, उसमें हम बताए थे जब रिलेटिव स्पीड कैसे निकालते हैं, ठीक है। हम थोड़ा सा यहाँ बता दे रहे हैं। देखिए अगर सेम डायरेक्शन में होगा तो रिलेटिव स्पीड माइनस हो जाता है, S1 minus S2 हो जाता है, ठीक है। अगर अपोजिट में होगा तो रिलेटिव स्पीड हो जाता है प्लस, S1 plus S2 होगा। ओके, चलिए, तो रिलेटिव स्पीड बराबर distance by time. Okay, तो रिलेटिव स्पीड बराबर Distance, Distance कितना है पहला केस में देखते हैं, 70 बाई टाइम कितना 7 आवर्स। It means जब ये दोनों को काटेंगे तो आएगा क्या, 10। तो रिलेटिव स्पीड जो कि ऑप्शन से हम लेंगे उसको भी 10 आना, 10 आना होगा। अगर ये 10 आ जाएगा then ये इक्वेशन सेटिस्फाई करेगा, LHS बराबर RHS। यहाँ पे जो रहेगा वो यहाँ पे रहना होगा, यहाँ पे 10 आ रहा है तो यहाँ पर रिलेटिव स्पीड जो होगा उसको भी 10 आना होगा, ठीक है। तो स्पीड ऑप्शन से लेंगे। चलिए देखिए हम पहला केस लिए हैं। पहला केस में क्या है, दोनों का सेम डायरेक्शन मूव कर रहा है, दोनों का सेम डायरेक्शन मूव करता है तो स्पीड माइनस होता है। हम ऑप्शन में देखें कौन सा ऐसा स्पीड है जो कि माइनस दो स्पीड को माइनस करने से 10 आ रहा है। चलिए पहले सी देखते हैं। देखिए 30 और 50 को माइनस करिएगा 20 आएगा, ये नहीं हो सकता है। 20 और 40 को तो भाई 20 ही आएगा। ये देखिए 1 देखिए, ये देखिए, अगर 20 और 30 को करिएगा तो 10 आएगा, ये हो सकता है। 40 और 30 को करिएगा 10 हो सकता है, ये दोनों स्पीड 10 हो सकता है। तो ये ऑप्शन या ये ऑप्शन दोनों में से एक होगा। ओके, कंफर्म नहीं पता क्या है, कोई बात नहीं है। ऑप्शन नंबर ये केस 2 देखते हैं। केस 2, रिलेटिव स्पीड बराबर distance by time. Distance दोनों का केस में सेम ही है 70, टाइम कितना है 1 आवर, ठीक है। केस 2 में Distance है 70 किलोमीटर, टाइम 1 our है, ठीक है। अब देखिए, तब अब हम देख रहे हैं रिलेटिव स्पीड जो होगा वो 70 होना होगा, ठीक है। अब इसमें केस 2 में रिलेटिव स्पीड कैसे निकालेंगे, देखिए कार 1 और कार 2 दोनों टुवर्ड्स ईच अदर मूव कर रहा है, दोनों टुवर्ड्स ईच अदर। जब टुवर्ड्स ईच अदर मूव करता है रिलेटिव स्पीड हम लोग प्लस लेते हैं, प्लस करते हैं, ठीक है। It means relative speed जो ऑप्शन से आएगा वो 70 होना चाहिए।
ठीक है, प्लस करने के बाद 70 होना चाहिए, then ये साइड बराबर ये साइड हो जाएगा और वो आंसर सही होगा। चलिए आंसर सी और डी तो पहले हम एलिमिनेट कर दिए तो इसको देखेंगे नहीं, ए और बी को देखते हैं। देखिए इसको जब प्लस करिएगा तो 20 प्लस 30 कितना होगा, 50, ये भी नहीं होगा, बचा ये 40 और 30 को प्लस करिएगा 70 हो जाएगा, ये 70 हो जाएगा, तो ये 70, 70 बराबर 70, आंसर आपका बी होगा। ओके, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस ट्रिक से करिएगा तो बहुत जल्दी हो जाएगा। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, ये पार्ट के लिए ये पार्ट कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग गन से रिलेटेड जो भी गन फायरिंग के रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होगा एसएससी में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, अगर आपको वीडियो में कोई पार्ट ऐसा है कि समझ में नहीं आया तो आप उसको कमेंट में लिखिए, हम उसका उत्तर जरूर दे देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इससे प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी न्यू वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए, thank you, have a nice day.